जैदी जी आप जवाब देना चारे हैं पार्टी की तरफ से बात कही गई हाला कि अब मुलायम सियादर जी अब इस दुनिया में नहीं नहीं का बड़ा सम्मान है लेकिन उनों यह बात करी थी कि लड़के हैं लड़कों से कल्की हो जाते हैं तो महिलाओं के उपर होरे अपराद और उनके साथ अगर कुछ तरह की इ कि लाओं कोई मानते हैं तो ऐसे लोग जो संसाथ में जाकर पब्लिक की बात करते हैं तो आप उनसे क्या उमीड लगाएंगे राने वाली जन्रेशन के लिए आप क्या मैसेज देरें लाएं आज चोटा से जवाब ते आपको तरह करते हैं चोटा से जवाब ठीके मैंने त तो जो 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 हमारे व्य डियूस नेवाएंगे आप कोई करता है कोई यह ने करता फृम कहीं दो और ने लाजम को चांडा उन्पार चाइज मृत तो ये लड़कियों की जिम्मेदारी है क्या ये सब रोकने की, कैसे बात कर रहे हैं, आप संसद हैं, इस देश की संसद में बैठते हैं सहावा आप फिर को मरों नहीं, मैं कह रहा हूं ये चीजें नहीं होनी चाहिए समाल में आपने कहा बेहाय है, निरलज्जिता है, क्या मतलब था आपका, मैं आपकी को मौका लेती हूं, हूरी उसम जाधार तरुए मतलब ये प्लीज बीच में आवाज नेची के जिसन देना किया है मैं मैंने आप से यह कहाना कि यह सब कुछ हो राए तरह मुं होना जाए है हम सब भार्मिक लोग है अब बेशर्मी क्या है यह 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 लिए रिलेशन्शिप क्या है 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 यह होमोसेश्वालिटी क्या है अब आप कानून और समविधान के भी खिलाब बोलेंगे इसे बैन होना चाहिए या हमारी तहजीब नहीं है इंडुस्तान की तहजीब नहीं है अब आप कुछ भी समझ लें अब आप हिजाब को लिविंग रिलेशनशिप से जोड़ रहे हैं है अब आप लिविंग रिलेशनशिप और हमो से यहारा है आप और समय रभी आप handicon लोद लौटे सब्सक्राइट कि नहीं है अभी यार्ट समय नहीं लीए की बात करें भी अवार्म जाने तो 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 सुचा कि इतने बड़े चैनल पे इतनी बड़ी आंकर के सामने इतना जूट बोल रहे हैं तो थोड़ा परदा फास्तों होना चाहिए साथी साथ आपको एस्टी अशन जी मुझे खहते वे बहुत दुख हो रहा है कि पताने किस जवाने में रहते हैं आप लोग और एक आप औरतों की बात कर रहे हैं और आप मुझे एक बात बताईए कि किस रेफरेंडम के हिसाब से आप मुसल्मान जो भारतिये मुसल्मान और उससां नित्रित करते हैं या आप उनके नुमाएंद्गे हैं या आप में को ऐसा रेफरेंडम सरकारी कराया है जिसमें गौत व्शर को भारतिये 菜ना चाहती हैं जाना जाथी हैं पहनके नहीं पहनना चाहती आपने बच्चों को बच्चियों को तीन जार्टी सालf колis वो हिजाब में लपेट के रखना चाहती है वैसे देश और वैसे संस्थालों में नहीं बेजना चाहती है जहां पे हिजाब अलाउद नहीं है वो किताब को नहीं हिजाब को चुड़ना चाहती है अगर आपके पास ऐसा कोई कोई भी सर्वे हो कोई भी रिपोर्ट हो तो आप प्लीज आज तक पर बटा दीजें मुझे बड़ी खुशी होगी कि आप उनके नुमाइंदगी को उनके मत को इस देश के सामने प्रकट करेंगे प्रब्लेम यही है अंजना जी कि पहले तो यह मामला खतर नहीं हुआ है मामला अभी सिर्फ स्प्लिट वर्डिक्ट आया है हमको नहीं पता कि उट कि स्करवट बैठेगा अभी जो हाई कोट का फैसला था करनाटका का वो अभी भी वैसा ही है तूसरी बार आपको थोड़े आपको यह अवस्तर वाधिता नहीं रगती है अंजना जी कि यही सुप्रीम कोट था जब उसने ट्रिपल तलाग पे फैसला सुनाया था तो यही सारे लोग थे जो कह रहे हैं यह तो बैडिन लौ है यह तो धर्भार्मिक हस्तचेफ है और आज एक गस्टिस दूलिया के को इसलाइक को किया जारे हैं और चाहिए कि यही तो सही रास्ता है तो यह बतादें कि या तो या तो वो ट्रिपल तलाग का मामला सही हो सकता है या फिर इसमें जो मामला आएगा चाहे वो किसी भी करवत भूट बटे वो उसको मानेंगे